हाय गाइस, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल professional beauty world में। कैसे हैं आप सब? सो, आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ बहुत ही आसान तरीके से किस तरह से आप layer hair cut करेंगे। आप घर पर भी hair cut कर सकते हैं, बहुत ही आसान सा तरीका है, बिल्कुल सिंपल और इजी वे में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें क्लाइंट के बालों को अच्छे से कॉम्ब करना है, उसके बाद में हमको स्प्रे बॉटल से स्प्रे करना है और सभी बालों को गीला करना है। गीला करने के बाद में आपको मिड पार्टिंग करनी है फ्रंट से बैक तक। एंड देखिए जिस तरह से मैंने थोड़े से हेयर्स, थोड़ा डायगोनल सेक्शन लेके थोड़ा हेयर लिया है, उस तरह से दोनों साइड से थोड़ा हेयर लेकर और लेंथ क्लाइंट से पूछकर कट कर देना है। Then हमें ए, हम एक साइड का पहले कंप्लीट करेंगे। तो एक साइड देखिए आप एक साइड से थोड़ा थोड़ा हेयर लेंगे और जो हमने फर्स्ट में गाइडलाइन ली है उसके साथ में मिक्स करते हुए हम फ्रंट में बालों को लाएंगे बिल्कुल सीधा। एंड जो हमारी गाइडलाइन है, देखिए ये मेरी गाइडलाइन आपको नज़र आ रही होगी, उसके साथ में मिक्स करते हुए कट कर देंगे। बिल्कुल सीधा भी कट कर सकते हैं या फिर अपने फिंगर को थोड़ा सा तिरछा करके भी कट कर सकते हैं, वो आप पर डिपेंड करता है कि आपको बालों में कितना layers चाहिए। ओके, then देखिए जिस तरह से मैं बालों में बालों को आगे की तरफ ले रही हूँ और गाइडलाइन के साथ मिक्स करके कट कर रही हूँ, बिल्कुल उसी तरह से अगर आप लेंगे तो इजी गोइंग बहुत अच्छा hair cut हो जाएगा। अभी देखिए फिर मैंने गाइडलाइन के साथ मिक्स करते हुए इन वाले हेयर्स को कट कर दिया है। एंड फिर जो हमारे बैक में हमने पार्टिंग की हुई है और जो भी हेयर्स हैं हमारे साइड में वो हम इनके साथ में मिक्स करते चलेंगे। एंड मिक्स करके आपको कॉम्ब अच्छे से करना है। कॉम्ब करते समय कोई भी आपके टेंगल्स नहीं होने चाहिए बालों में, काफ़ी अच्छे से कॉम्ब आउट होने चाहिए। वन साइड हमारी कंप्लीट हो चुकी है। आपने क्या करना है, पूरे बालों को एक बार एक साथ कॉम्ब करते हुए आगे की तरफ लाना है, सामने बिल्कुल क्लाइंट के फेस के सामने बीचों बीच। एंड जो भी आपको कोई एक्स्ट्रा हेयर निकला हुआ दिख रहा है उसको आपको तिरछा कट कर देना है। देखिए अपने हैंड को इस तरह से रखना है कि आप बहुत इजीली कट कर पाएँ। एंड अभी थोड़ा सा नॉचिंग कर देना है। नोचिंग टेक्निक मैंने बताई हुई है मेरे चैनल पर, सो आप जाके देख लीजिएगा। अभी इनका हेयर्स देखिए आप, इनके हेयर्स का फॉल कितना प्यारा लग रहा है, आप हेयर्स देख पा रहे हैं। एंड then second side हमें सेम यही टेक्निक को फॉलो करते हुए सेकंड साइड भी हम पूरा hair cut कर देंगे जैसा हमने अदर साइड में किया है। सो, हमें बालों को कॉम्ब करना है एंड हमें फ्रंट में हमारी गाइडलाइन के हिसाब से लेकर और कट करते हुए चलना है। आप गाइडलाइन लेकर अगर hair cut करेंगे तो आपका hair cut बिल्कुल प्रॉपर होगा, कहीं भी आपके बाल छोटे बड़े नहीं आएंगे। अभी देखिए गाइस, मैंने बीच में जब मैं फर्स्ट टाइम फर्स्ट लेयर जो मैंने काटी थी उसमें मैंने दोनों साइड की गाइडलाइन ले ली थी ताकि हमारे दोनों साइड्स के हेयर इक्वल रहे।
इसीलिए हमें गाइडलाइन को फॉलो करना बहुत ज़रूरी होता है hair cut करते समय। अगर हमें, हम कोई भी गाइडलाइन के बिना hair cut करेंगे तो हमारा hair cut प्रॉपर नहीं होगा, हमें प्रॉपर लेंथ, प्रॉपर हमें दोनों साइड इक्वल नहीं मिलेगी। सो इसीलिए गाइडलाइन फॉलो करना बहुत ज़रूरी होता है। अभी देखिए इस तरह से आपको फिंगर को तिरछा करते हुए, अपने सीज़र को तिरछा करते हुए hair cut कर देना है। एंड इसमें भी मेरा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। अभी थोड़ा सा लास्ट वाला सेक्शन बचा है, बस इनको भी मैं इस तरह से बिल्कुल आगे सामने क्लाइंट का जो फेस है उसके बिल्कुल सामने लाकर और इसको हम कट कर देंगे। और लेंथ आप देख रहे हैं, लेंथ भी मैंने बहुत ज़्यादा कम नहीं की है, बिल्कुल कम लेंथ में, और कितना प्यारा इनको hair cut मिल गया है। अगर आपका क्लाइंट चाहता है, आप खुद भी चाहते हैं लेंथ कम ना हो, घर पर भी आप hair cut करवाना चाहते हैं, तो इस तरह से आप hair cut करेंगे तो आपका लेंथ भी कम नहीं होगा और आप, आपको एक बहुत अच्छा लुक मिल जाएगा। इधर भी मेरा कंप्लीट हो चुका है एंड एक बार अगेन मैं रीचेक कर रही हूँ, तो मैंने पूरे बालों को आगे लिया और उसके बाद में देखिए जो भी मुझे एक्स्ट्रा हेयर्स लग रहे हैं उनको मैंने इस तरह से कट कर दिया है, सभी बालों को एक साथ लेकर। आपसे अगर एक साथ नहीं हो रहा है तो आप थोड़ा-थोड़ा भी लेकर के कर सकते हैं एंड then notching हमें कर देनी है। सो, दोनों साइड के बाल अभी देखिए मैंने इनको पीछे लिया है। अभी आप देख पा रहे हैं बिल्कुल एक प्रॉपर हमको hair cut मिल गया है, कहीं भी हमको ज़्यादा छोटा बड़ा कुछ भी करने की रिक्वायरमेंट नहीं रही है एंड बहुत अच्छा hair cut बिल्कुल सामने ही हमें कंप्लीट मिल चुका है। एंड देख सकते हैं कैसा हुआ है hair cut, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।